आज हम आपका परिचे करवाते हैं एक विशेश प्रकार की इत्रिविमिये ठोस आकेती से जिसने मानल जीवन की विकास और सभिता की तहानी में एक विशेश स्थान पाया है लगबग 2000 और 3000 इसा पूर्व मिस्र के सभिता के व्यभव का अभिन अंग ये भव इमारतें उनके एक अनूठी कहानी कहती है इन्हें कौन नहीं पैचानता आप भी पैचानते हैं ये है विश्व के साथ आश्चरियों में से एक मिस्र के प्रसिद पिरामिट मंदिर में बर्ती हुई घंटियों ने आपका ध्यान अपनी और आकरशित किया होगा क्या कभी आपका ध्यान मंदिर के चोटी की तरफ कया उसके आकार की तरफ ध्यान पे इन सभी विशेश प्रकार के ठोस आकृतियों को हम उनके प्रारूपत्वारा समझते हैं इस ठोस आक्रिती को देखिए इसका आधार शर्बुज के आकार का है और इसके पार्षविय फलक त्रिबुज आकार आकार के हैं त्रिबुज आकार के इसके पार्षविय फलक हैं सभी और ये सभी पार्षविय फलक एक उभय शीष्ट बंदू से आपस में डुड़े हुए हैं इस ठोस आक्रिती में इसका आधार पंचबुज है पांच बुजाए हैं इसकी और इसके पार्षविय फलक भी त्रिबुजाकार हैं और ये सभी त्रिपुजाकार पार्श्वियों फलक उपर जाकरके एक शीर्ष बिंदू से उभ्यनिश शीर्ष बिंदू से जुड़े हुए है यह एक अनिठोस आकरिती है इस आकरिती के आधार को देखें तो इसका आधार वर्ग के आकार का है और इसके भी पार्श्विप्रिष्ट त्रिपुजाकार आकार के हैं त्रिपुज यह भी त्रिपुज और यह भी त्रिपुज और यह सभी पार्श्विप्रिष्ट आपस में एक शीर्ष मिंदू से जुड़े हुए है यह एक और इसी प्रकार की ठोस आकरिती है इसका आधार त्रिबुज के आकार का है और इसके पाश्विय फलक त्रिबुज आकार है ये भी त्रिबुज है और ये पाश्विय फलक भी त्रिबुज के आकार का है और ये तीनों पाश्विय फलक एक शीश बिंदू से आपस में जुड़े हुए हैं तो इस सभी थोस आकृतिओं में हम क्या समानता हैं जोभूष हैं और और पार्श्विय फलक त्रिबूठ हैं और ये सभी एक उभहनिस्ट शीर्ष बिंदू से चुड़े और तुड़े हुए हैं इन त्रिबुजाकार पिष्टों का एक उभ्यनिष्ट शीर्ष आधार तल के पाहर होता है। अब इन पिरामिट के आधार जिस आकार के होते हैं उसी नाम से हम उन्हें पकारते हैं। त्रिबुजी ये पिरामिट या चतुष्पलक जिसे हम कह रहे हैं उसके बारे में और अधिक जानकारी हासिल करें। यह एक पिरामिट है त्रिबुज आधार का इस पिरामिट के आधार का ये केंद्रख हमने मार्क किया हुआ है। अब अगर आधार के केंद्रख को हम शीष से जोड़ें। तो यह जो रेखा खंड है आधार के केंद्रख को शीष से मिला रहा है। यह है अगर आधार पर लंब हो तो पिरामिट जो है लंब पिरामिट कहलाता है। यह लंब तरिभूजी यह पिरामिट है। इसके पाश्विय फलक तीन है और यह जो किनारे हैं इन्हें हम पाश्विय कौर कहते हैं। इसके पाश्विय कौर कितनी हैं एक, दो और तीन पाश्विय कौरे हैं और तीन और भी कौरे हैं आधार की एक, दो और तीन। अर्थात इसके कुल छे कौरे हुई तीन पाश्विय कौरे और कुल छे कौरे और इसके शीर्ष कितने हैं एक यह शीर्ष है एक यह शीर्ष है और एक यह शीर्ष इसके चार शीर्ष है इसके आधार के मद्व बिंदू को शीर्ष से मिलाने वाला रेखाकंड पिरामिट की तिर्षी उचाई कहलाती है और अधिक जानने के लिए हम पिरामिट के पाश्विय फलकों को खोलते हैं अब देखिये ये पाश्विय फलक तिरभुजा कार के हैं और अगर हम इन पाश्विय फलकों को इस प्रकार खोल करके रख ले और इन पाश्विय फलकों को एक दूसरे के ऊपर रख करके देखें तो हम पाते हैं कि ये तीनों ही पाश्विय फलक क्या है सरवांग सम्त्री भूचें देखिए तीनों पाश्विय फलकों ने एक दूसरे को पूरी तरह से ढख लिया और इनकी यह भुजा क्या है पाश्विय कौर तो क्या मतलब हुआ कि यह जो पाश्विय कौरे हैं यह क्या है आपस में समान है और इसके बारे में एक और जानकारी आपको हम देते हैं कि यह इस भुजा का मद्ध बिंदू है और इसको हमने इस शीश से मिलाया है तो यह इसका इस त्रिभूज का लम समती भाजक भी है क्योंकि इसकी ये बुजाय आपस में क्या है? बराबर है तो यह जो लंबाई है यह पिरेमिट की तिर्ची लंबाई भी, तिर्ची उचाई भी कहलाती है अब अगर आप चाहें कि हम एक इस प्रकार का पिरामिट बनाएं तो सबसे पहले तो आपको यह जानना होगा कि इस पिरामिट को बनाने के लिए आपको कितना कार्डबोर्ड या चार्ट जिस भी वस्तु से आप इसे बना रहे हैं वो कितनी चाहिए और वो जानकरी हासिल करने के लिए आप क्या करेंगे आपको इस पिरामिट का संपूर्ड प्रिष्ट क्षेत्रफल ग्याद करना होगा संपूर्ड प्रिष्ट ये क्षेत्रफल अर्थात इसके ये तीन पाश्वे फलक हैं पाश्विप्रिष्ट का क्षेत्रफल और इसके आधार का क्षेत्रफल यह आपको ज्याद करना होगा तो सबसे पहले हम सीखते हैं कि इसके आधार का क्षेत्रफल हम किस प्रकार से ज्याद करेंगे और उसके लिए हम इस पिरामिट को खोलेंगे खोलने पर हमने पाया कि पिरामिट में ये तीन पाश्वी फलक जो है वो त्रिबुज के आकार के हैं और एक आधार है त्रिबुज के आकार का तो पाश्वी प्रिष्ट क्षेत्रफल निकालने के लिए हम इस त्रिबुजों का क्षेत्रफल निकालेंगे, क्योंकि ये तीनों त्रिबुज ही सरवांगसम हैं, तो इसके लिए हम एक त्रिबुज का क्षेत्रफल पहले निकालेंगे, त्रिबुज के मध्य बिंदू को हम समुक शीष से मिलाते हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि यह है तिर्छी उचाई और तिर्छी उचाई को हम नाम दे देते हैं L का और ये है आधार आधार जो कि सम्भाह उत्रिबुज के आकार का है इसकी बुजा को हम नाम दे देते हैं A अब अगर त्रिबुज में आपको लंब को पता हो और आधार का माप पता हो तो त्रिबुज का क्षित्रफल क्या होता है एक पटा दो गुणा आधार गुणा लंब तो इसका अक्षेत्रफल क्या होगा एक पटा दो गुणा ए गुणा एल इसी प्रकार क्योंकि यह है त्रिबुज इस त्रिबुज के सरवांग सम है तो इसका अक्षेत्रफल भी होगा एक पटा दो गुणा ए गुणा एल और इसी प्रकार इस त्रिबुज का अक्षेत्रफ जह वो क्या हो जाएगा 3 बटा 2 A गुणा L इसका प्रिष्टी एक्षेत्रफल क्या हुआ 3 बटा 2 गुणा A गुणा L और अभी इसमें हमने आधार का ख्षेत्रफल शामिल नहीं किया है आधार कैसा है यह सम बाहुत्रिपुज के आकार का है इसकी बुजा की माप अगर हम मा क्या होगा वर्गमूल 3 बटा 4 A की घार दो तो हमने ग्यार किया कि पाश्वी प्रिष्ट ख्षेत्रफल क्या होता है 3 बटा 2 गुणा A गुणा L या हम ये भी कह सकते हैं कि 1 बटा 2 गुणा आधार का परिमाप गुणा 30 उसाए संपूर्ण प्रिष्ट ख्षेत्रफल होता है पाश्व पिष्ट क्षेत्रफल जमा आधार का क्षेत्रफल यानि कि यह होता है तीन बटा दो ए एल जहां पर ए है आधार की बुजा एल है तियर कुचाई जमा वर्गमूल तीन बटा चार एक इखार दो तो यह हमने सीखा कि किस प्रकार हम पाश्व पिष्ट क्षेत्रफल और संपून पिष्ट क्षेत्रफल निकालते हैं तो क्यों ना हम कुछ इससंबंदी प्रश्णों को हल करके देखें किसी लंब पिरामिट का आधार संबाहु त्रिबुज है जिसकी प्रत्येक भुजा चार मीटर लंबी और इसकी प्रत्येक तिर्ची कोर तीन मीटर लंबी है पिरामिट का पाश्व पिष्ट का क्षेत्रफल ज्याद कीजिए अब इस प्रश्ण में हमें संभाहुत्रिबुज के आधार की भुजा की लंबाई दी है और तिर्षी को औरती है इस प्रश्ण को हल करने के लिए हम पिरामिट के मॉडल का प्रेयो करते हैं यह क्रामिट का मॉडल है और इसको हल करने के लिए हम इसके नामांकन करते हैं कीश का नाम हम रखते हैं O, A और B हमें चाहिए क्या हमें चाहिए इसके दिर्चियों चाहिए और उसके लिए हम क्या करते हैं की हमें दिया क्या हुआ है इसकी पाश्वियक और कितनी लंबाई है पाश्वियक और की लंबाई है तीन मीटर और आधार की लंबाई हमें कितनी दी है इस भुजा की लंबाई हमें दी है चार मीटर ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमें पिरामिट की तिर्ची उचाई ग्याद करनी है पाश्विक्ष्ट क्षेत्रफल ग्याद करनी के लिए हमें पिरामिट की तिर्ची उचाई का पता होना जरूरी है अब देखिए O, D, B एक समकौन ट्रिबुच है और हम जानते हैं पाश्विक्षा करन का वर्ग शेष दो बुजाओं के वर्गों के योग के बेबर होता है तो ट्रिबुच O, D, B में O, B का वर्ग बेबर होगा O, D का वर्ग जमा B, D का वर्ग तो हम कह सकते हैं कि यहां पर O D का वर्ग जो हमें ज्याद करना है वो किसके बराबर होगा O B का वर्ग घटा B D का वर्ग और O D की लंबाई जो है वो बराबर होगी O B का वर्ग घटा, B D का वर्ग और इसका वर्ग मूल और इसके माप हमें दी है O B के लंबाए कितनी दी है 3, 3 का वर्ग माइनस B D क्या है? भुजा का आधा, यानी 4 का आधा तो यह हो गया दो, 2 का वर्ग और इसका वर्ग मूल इतना मीटर तो इसकी पैमाईश किसके बराबर होगी, वर्गमूल, पाच मीटर अब ये तो हमने निकाली उसकी तिर्षी उचाई और हमें निकालना क्या है उसका पाच प्रिष्ट चेतरफल तो पाच प्रिष्ट चेतरफल क्या होता है एक बटा दो गुना आधार का परिमार गुना तियर्ख उचाई तो ये किसके बराबर होगा एक बटा दो गुना तीन गुना चार गुना वर्गमूल पांच और इसके साथ क्या हैगा वर्ग मीटर और इसको हल करने पर आएगा 6 वर्ग मूल 5 वर्ग मीटर और चाहें तो इसको आप आगे और हल कर सकते हैं वर्ग मूल 5 का मान निकाल करके तो इसका मान आएगा 13 दश्मलव 4 चार वर्ग मीटर तो आईए एक और प्रश्ण हल करें जिसमें हमें इससे कुछ विविन जानकारी दी हो एक लंब पिरेमिट का आधार सम बाहुच्रीबुच है जिसका क्षेतरफल 16 वर्गमूल 3 वर्ग सेंटीमीटर है और तिर्षी उचाई 3 सेंटीमीटर है पिरेमिट का पाश्व पिष्ट और समपूर्ण पिष्ट क्षेतरफल ज्याद कीजिए अब इस प्रश्ण में हमें क्या जानकारी दी गई है हमें आधार का क्षेतरफल बताया गया है सोला वर्गमूल 3 वर्ग सेंटीमीटर और तिर्षी उचाई दी है 3 सेंटीमीटर ज्याद क्या करना है पिरेमिट का पाश्व पिष्ट और समपूर्ण पिष्ट क्षेतरफल उसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए आधार की बुजा का माप और हमें दिया क्या है आधार का क्षेतरफल आधार संबाहुत्रिबूज है और संबाहुत्रिबूज का बुजा का माप अगर ए हो तो क्षेतरफल क्या होता है वर्गमूल 3 बटा 4 ए की घाद दो और उसकी माप हमें किसके बराबर दी है सोला वर्गमूल तीन वर्ग सेंटीमीटर तो यहां से एक ही घाद दो का मान आया चौशट और एका मान हुआ आठ सेंटीमीटर तो यह हमने घाद की पिरामीट के आधार की भुजा और अब हमें घाद करना है उसका पार्ष प्रिष्ट क्षेत्रफल और संपोन प्रिष्ट क्षेत्रफल तो उसका पार्ष प्रिष्ट क्षेत्रफल क्या होता है एक बटा दो गुणा तीन ए गुणा एल जहां पर ए क्या है आधार की पुजा एल क्या है तिर्छी उचाई तो यह किसके बराबर हुआ एक बटा दो गुणा तीन गुणा आठ गुणा तीन यह हुआ 36 वर्ड सेंटिमीटर अब और क्या हमें इसमे कालना है संपून प्रिष्ट क्षेत्रफल तो अब हम संपून प्रिष्ट क्षेत्रफल निकालेंगे वे क्या होता है पाश्व प्रिष्ट क्षेत्रफल में अगर हम आधार का क्षेत्रफल जोड़ दें तो वो क्या होगा समपून प्रिष्ट क्षेत्रफल अब पाश्व प्रिष्ट क्षेत्रफल हमने निकाला कितना है 36 वर्क सेंटीमीटर क्या होगा इसके संपूर्ण प्रिष्ट का क्षेत्र रुपर तो अब आप इस प्रकार के और प्रश्ण जो है स्वेम्भान करके देख सकते हैं अब अगर हमें एक पिरैमिट दिभूजीय पिरैमिट बनाना हो इधातु का तो सबसे पहले हमारे दिमाग में प्रश्ण कि उसको बनाने के लिए कितनी धातु प्रियोग होगी और कितनी धातु प्रियोग होगी यह जानने के लिए हमें क्या करना होगा पिरैमिट का आयतन ग्याद करना होगा अब पिरैमिट का आयतन हम किस प्रकार ग्याद करेंगे उसके आयतन को ग्याद करने के लिए हम प्रि पिरामिट और एक प्रिस्म लेते हैं और हम प्रिस्म में द्रव डालेंगे प्रिधरी नविभर के जितना उसमें द्रव आएगा उसको हम क्या कहेंगे कि वो आइतन का उनका हमारे पास संबंद आ जाएगा तो इस क्रिया को हम करते हैं यह हमने इसमें ऊपर तक पानी भर के लिया और इसे हम प्रिस्म में उडेलते हैं यह हमने देखा कि एक बार इस प्रकार भर कर डालने पर यह नहीं भरा तो हम दुबारा से उसे करते हैं पाणी लेंगे पिरामिड में और प्रिस्म में डालते हैं अभी भी ये नहीं भरा तो एक बार फिर पाणी लेते हैं और इस प्रकार हम पाते हैं कि तीन बार हमने पिरैमिड में पानी भरके प्रिस्म के अंदर डाला और यह प्रिस्म जो है बिलकुल उपर तक भरकिया इसका मतलब क्या है कि पिरामिट का आयतन क्या है प्रिस्म के आयतन का एक तिहाई और प्रिस्म का आयतन क्या होता है यह तो आप जानते ही है आधार का क्षेतरफल गुणा इसकी उचाई तो पिरामिट का आयतन क्या होगा एक बटा तीन गुणा आधार का क्षेतरफल गुण उचाई और अगर हम आधार की भुजा को मान ले A और उसकी उचाई को मान ले H तो यह किसके बराबर होगा वर्गमूल 3 बटा 12 A की घाद 2 H अब क्यों ना हम कुछ आयतन संबंदी प्रश्णों को हल करके देखें एक लंब पिरैमिट का आयतन ग्याद कीजिए जिसकी उचाई 4 मीटर और जिसका आधार 1 मीटर भुजा का संबाहु त्रिपुज है अब इस प्रश्ण में हमें क्या दिया है इस प्रश्ण में हमें उचाई दिया जिसको हम माल लेते हैं H कितना जो है 4 मीटर और इसमें हमें क्या दिया है आधार की भुजा इसे हम माल लेते हैं A ये क्या है 1 मीटर तो हमारा सूत्र हमें क्या बताता है कि आयतन क्या होता है आयतन होता है वर्गमूल तीन बटा बारा एक गाद दो गुणा एच तो ये किसके बराबर होगा यह होगा वर्गमूल तीन बटा बारा गुणा एक गुणा एक गुणा एक गुणा एच का माप कितना है चार और क्योंकि ये आयतन है तो ये किस में होगा घन मीटर और इसको हल करने पर इसका मान आता है वर्गमूल तीन बटा तीन घन मीटर और अगर इसको हम वर्गमूल तीन का मान रखने एक दश्मिलव साथ तीन दो तो इसको हल करने पर हम पाएंगे जीरो दश्मिलव पांच साथ साथ घन मीटर तो ये तो हमने आयतन ग्याद किया अब आए कुछ इससे थोड़ी से विभन प्रस्तिती का हम एक प्रश्न और लेते हैं उससे हल करते हैं एक लंप पिरैमिट का आधार सम बाहु त्रिबुष है उसका आयतन पचास वर्गमूल तीन घन मीटर है और उसकी उचाई छे मीटर है आधार की भुजा ग्याद कीजिए अब इस प्रश्न में हमें क्या जानकारी दी गई है हमें बताया गया है पिरैमिट का आयतन कितना सुत्रे लगाते हैं आयतन का आयतन क्या होता है वर्गमूल तीन बटा बारा एक ही घादो एच और किसके बराबर दिया हमें यह यह दिया है पचास वर्गमूल तीन घन मीटर अब यहाँ पर जो हमें मान पता है उसे हम लिख देंगे हमें किसका मान पता है एच का मान हमें ग्यात है कितना है छे तो यह हो जाएगा वर्गमूल तीन बटा बारा एक ही घाद दो एच की जिगर क्या लिखेंगे छे बराबर है पचास वर्गमूल तीन घन मीटर और यहां से हम प्राप्ट करते हैं एकी घाद दो बराबर है सो के और जब हम उसका वर्गमूल लेंगे तो हमारे पास आएगा ए बराबर है 10 मीटर तो हमें आयतन दिया था और हमने क्या ग्याद किया हमने ग्याद किया आधार की भुजा को तो इस प्रकार के प्रेश्ण अब आप स्फेम भी हल कर सकते हैं अभी तक हमने क्या सीखा पाश्व प्रिष्ट क्षेत्रफल ग्याद करना पाश्व प्रिष्ट क्षेत्रफल क्या होता है 3 बटा 2 गुणा A गुणा L जहां पर A क्या है संबाहू आधार वाले त्रिपुज की भुजा और L क्या है उसकी तियर्क उचाई यानि कि हम कह सकते हैं कि पाश्व प्रिष्ट क्षेत्रफल होता है 1 बटा 2 गुणा आधार का परिमाप गुणा तियर्क उचाई और संब्पूर्ण प्रिष्ट क्षेत्रफल क्या होगा कि उसमें आधार का क्षेत्रफल हम और जोड़ दे तो वह होगा पाश्वफिष्ट क्षेत्रफल जमा आधार का क्षेत्रफल यानि कि 3 बटा 2AL जमा वर्गमूल 3 बटा 4A की खार 2 तो आप इस प्रकार के और प्रस्टन ले सकते हैं उन्हें स्वयम हल करिए अगर कठनाई हो तो आप उसके लिए अपने अध्यापक से संपर्थ करें और अगर आप चाहें तो हमें भी संपर्थ कर सकते हैं